नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं और इसके अंतर्गत हम भक्तिकाल को पढ़ रहे हैं। भक्तिकाल में हम देख रहे हैं निर्गुण-सगुण कवि और उनका काव्य। तो इसके अंतर्गत हमने संत काव्यधारा के बारे में पढ़ लिया था और उसके जो प्रमुख कवि थे उनके बारे में हमने जान लिया था। आज हम संत काव्यधारा के जो अन्य कवि हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं जो संत कवि थे उनकी जो प्रमुख रचनाएं थी उनके बारे में। तो यहाँ पर आप इमेज में देख पा रहे होंगे, इसमें जो प्रमुख कवि हैं संत काव्यधारा के उनके बारे में हमने पिछले कल पढ़ लिया था। आज हम देख रहे हैं जो अन्य कवि हैं संत काव्यधारा के उनके बारे में। तो देखिए इसमें सबसे पहले हरिदास निरंजनी हैं, उनकी जो पुस्तक हैं या उनकी जो भाषा है वो आगे दी गई है, जिसमें अष्टपदी जोग ग्रंथ, ब्रह्मस्तुति, हंस प्रबोध ग्रंथ, निरपंख मूल ग्रंथ, पूजा जोग ग्रंथ और समाधि जोग ग्रंथ, संग्राम जोग ग्रंथ इत्यादि। तो इसमें देखिए हरिदास निरंजनी की जितने भी पुस्तकें आप देख रहे हैं उसके अंत में क्या आ रहा है, ग्रंथ लिखा हुआ आ रहा है। ठीक है, ज़्यादातर जो जितने भी आप देख रहे हैं, देखिए पहली रचना में इनमें ग्रंथ है, तीसरी रचना में ग्रंथ है और निरपक मूल ग्रंथ, मतलब हर एक रचना के अंत में क्या लिख रहे हैं, ये ग्रंथ लिख रहे हैं। और हरिदास निरंजनी की जो भाषा है वो सरल भाषा, ब्रज भाषा है। ठीक है, और याद रखने का तरीका मैंने आपको बता दिया कि इनकी अगर रचनाएं कभी पूछी जाए, सिर्फ ब्रह्मस्तुति इनकी है, बाकी सारे के सारे के अंत में क्या है, ग्रंथ है। क्लियर है। फिर उसके बाद आता है सिंगा जी। तो इनका इनकी रचनाओं को भी याद करने का सबसे सरल तरीका यही है कि इनकी प्रत्येक रचना में क्या है, इनका नाम ज़रूर आता है। ठीक है, तो देखिए जितनी भी आपको रचनाएं दिख रही होंगी उनमें इनका नाम पहले अवश्य है। देखिए सिंगा जी का दृढ़ उपदेश, सिंगा जी का आत्मबोध, सिंगा जी का नरद, सिंगा जी का शरद, है ना। तो हर एक रचना में क्या है, इनका नाम है। और इनकी भाषा से प्रश्न बन सकता है कि सिंगा जी की भाषा क्या थी, तो इनकी भाषा जो थी वो थी निमाड़ी। आगे देखिए दादू दयाल, इनके बारे में हमने पिछले कल विस्तार से बातचीत कर ली थी। फिर है मलूक दास। तो मलूक दास के बारे में इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्ति है देखिए, अजगर करे न चाकरी, तो ये भी बड़ी बार पूछ ली जाती है एग्जाम में। तो मलूक दास के बारे में हमें ये इनकी पंक्ति के बारे में जानना होगा। फिर इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, रत्न खान, ज्ञानबोध, ज्ञान परोछी, तो ये अवधी भाषा में है। देखिए तो हो सकता है इनकी मलूक दास की कुछ रचनाओं को पूछ लें कि कौन सी रचना इनकी अवधी भाषा में है, तो रत्न खान, ज्ञानबोध और ज्ञान परोछी ये अवधी में है। जबकि भक्त वच्छावली, भक्त विवेक, बारह खड़ी और रामावतार लीला, ब्रजलीला, ध्रुवचरित, सुख सागर और शब्द, ये इनकी भाषा क्या है, ब्रज भाषा है। तो मलूक दास की लगभग ग्यारह रचनाएं हैं देखिए, जिनमें से तीन की रच तीन रचनाओं की इनकी भाषा क्या है, अवधी भाषा है, और आगे की जो है अन्य उसकी है ब्रज भाषा। क्लियर है। फिर आता है कि बाबालाल, इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है असरारे मार्फत, तो ये हो सकता है असरारे मार्फत को पूछ लिया जाए, तो इसके बारे में भी जानकारी होना ज़रूरी है। नादिरुन्कात, ठीक है, तो ये भी बाबालाल की दूसरी रचना है। तो सुंदरदास के बारे में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ मैंने आपको कल बताई थी कि ये जो श्रृंगार रस के थे, कट्टर विरोधी थे, है ना, और सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे संत कवियों में यही थे, है ना, शास्त्रज्ञ माने जाते हैं। और इनकी जो दो महत्वपूर्ण रचना है, ज्ञान समुद्र और सुंदर विलास। तो इनकी भाषा देखिए परिष्कृत, परिष्कृत भाषा का मतलब है कि इनकी भाषा मानकीकृत भाषा थी एक तरीके से, है ना, शुद्ध भाषा थी इनकी। क्यों? क्योंकि जो अन्य संत कवि हैं वो उतने ज़्यादा पढ़े लिखे ना होने के कारण क्या था, उनकी भाषा में हमें क्या मिलता है, मिश्रित रूप दिखता है भाषाओं का, एक दो भाषाएं उनकी, लेकिन इनकी भाषा हमें कैसी दिखती है, परिष्कृत ब्रज भाषा मिलती है। फिर आता है कि रज्जब, तो रज्जब की जो महत्वपूर्ण रचना है वो सबंगी, एक ही रचना है इनकी। गुरु अर्जुन सिंह जो गुरु नानक देव जी हैं उनके आगे ये माने जाते हैं कि उनकी परंपरा के हैं ये, ठीक है। हालांकि इसमें गुरु गोविंद सिंह भी है जिनकी चंडी चरित्र बहुत महत्वपूर्ण रचना है, तो उसको भी आपने याद कर लेना है कि गुरु गोविंद सिंह की जो चंडी चरित्र है, है ना, वो रचना कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है। हालांकि यहाँ पर वो मेंशन नहीं है तो आपने उसको भी लिख देना है, नोट डाउन कर देना है, ठीक है। तो गुरु अर्जुन सिंह है, देखिए इनकी जो रचना है सुखमनी बावन आखिरी बारह मासा, बारह मासा, ठीक है। तो इनकी भाषा भी क्या है, इनकी भाषा भी ब्रज भाषा ही है। उसके बाद निपट निरंजन, शांत सरसी और निरंजन संग्रह। फिर आता है अक्षर अनन्य, तो ये राजयोग, विज्ञान योग, ध्यान योग, सिद्धांत बोध, विवेक दीपिका, ब्रह्म ज्ञान, अनन्य प्रकाश, तो ये इनकी महत्वपूर्ण रचना है। तो दोस्तों यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि जितने भी ये आपको देखिए ये संत कवि दिए गए हैं, या तो दो तीन आपके पास कवि दिए होंगे, या इस तरीके से पूछा जाएगा कि इनमें से कौन संत कवि है, या ये पूछ दिया जाएगा कि इनमें से कौन संत काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसलिए इन सब जो संत कवियों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, उनके नाम हमें याद होने चाहिए कि कौन कौन संत कवि हैं। क्लियर है। अब हम देख लेते हैं कि जो संत कवियों की जो महत्वपूर्ण इनकी पंक्तियाँ थी वो कौन कौन सी थी। तो देखिए सबसे पहले नामदेव आते हैं, इन्होंने इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है। हालांकि जो प्रश्न आता है देखिए वो तीसरा चौथा प्रश्न ही इस तरीके से पंक्तियों वाला आपको एक N T U G C NET के एग्जाम में दिख जाता है, जहाँ पर आपको पंक्तियाँ दी होती हैं और वो हमें देखनी है कि वो किसकी है, है ना। तो अगर हम महत्वपूर्ण पंक्तियों को याद करके जाएंगे तो थोड़ा सा हमें आइडिया हो जाता है कि ये किसने कही है। तो देखिए संत कवि जो नामदेव हैं वो क्या कहते हैं, मन मेरी सुई तन मेरा धागा, खेचर जी के चरण पर नामा सीपी लागा। तो खेचर जी देखिए यहाँ पर इनके गुरु का नाम है, तो हमें ये इधर से ही याद रखना है कि खेचर किसके गुरु थे, नामदेव के गुरु थे। तो इसलिए ये पंक्तियाँ किसकी हो सकती हैं, नामदेव जी की ही हो सकती हैं। हालांकि N T U G C NET के एग्ज़ाम में क्या है कि दूसरा या इस तरीके से कि हिंट वाले नाम बहुत कम दिए जाते हैं, है ना। तो इसलिए हमें पहले से ही याद रखना है कि मन मेरी सुई तन मेरा धागा, खेचर जी के चरण पर नामा सिंपी लागा। तो पहली लाइन अगर अगली होगी तो तब दूसरी लाइन को भी याद करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ताकि उससे हमें थोड़ी सी जानकारी हो जाए कि ये इस कवि की हैं, ठीक है। दूसरी देखिए, माई न होती बाप न होते, कर्म न होता काया, हम नहीं होते तुम नहीं होते, कौन कहाँ ते आया। तो देखिए ये जो पंक्तियां हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां और N T U G C NET के एग्जाम में पूछी गई हैं ये पंक्तियाँ, ठीक है, जो ब्लैक कलर से लिखी गई हैं। देखिए तो ये भी किसकी है? नामदेव की हैं। सुफल जन्म मोको गुरु कीना, दुख विसार सुख अंतर कीना। तो ये गुरु की महिमा का बखान करती हुई पंक्तियां हैं, ये भी नामदेव जी की ही पंक्तियां हैं। पाती तोड़ी न पाहन पूजी, देवल देव न ध्याऊंगा, पात पात परसोत्तम राता, ताकू मैं न सताऊंगा। तो ये पंक्तियां भी किसकी हैं? नामदेव की। ये चार महत्वपूर्ण पंक्तियां जो हैं ये नामदेव की हैं। आइए अब हम और जो संत काव्यधारा के कवि हैं उनकी महत्वपूर्ण पंक्तियों के बारे में जान लेते हैं। देखिए रैदास, जो मैंने पहले भी कहा था, इनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं, देखिए चार पांच पंक्तियां इनकी भी हैं जो महत्वपूर्ण हैं, वो मैंने आपके बीच में रखी। हालांकि इसके अलावा और भी बहुत सारी किताबों में मिल जाएंगी। तो देखिए पहली है ऐसी मेरी जाति विख्यात चमार। तो जो निम्न जाति के थे रैदास, कई बार इनका जो वर्णन जो दलित विमर्श में भी हम करते हैं कि सबसे पहले जो है इन्होंने ही दलित काव्य एक तरीके से लिखने की कोशिश इन्होंने की है। ठीक है, ऐसी मेरी जाति विख्यात चमार, तो ये इनकी महत्वपूर्ण पंक्ति है। दूसरा है कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। तो ये पंक्तियाँ भी दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछी जाती हैं, चाहे नेट हो, चाहे सेट हो, चाहे फिर आपका PGT TGT कोई भी एग्ज़ाम हो, वहाँ पर कई बार रैदास जी की ये पंक्तियाँ पूछ ली जाती हैं। तो इसका भी हमें थोड़ा सा जानकारी होना ज़रूरी है। जब हम होते तब तू नहीं, अब तू ही मैं नहीं। तो यहाँ देखिए प्रभु की महिमा का बखान कर रहे हैं कि जब तक मुझ में अहंकार था तब तक तू नहीं था, जब तू आ गया तो मेरे अंदर मैं नहीं रहा, मतलब अहंकार नहीं रहा एक तरीके से, है ना। तो ये भी रैदास की पंक्तियाँ हैं। माधव क्या कहिए प्रभु ऐसा, जैसा मानिए हो ही न तैसा। ये भी माद ये भी रैदास की पंक्तियाँ हैं। आगे मन चंगा तो कठौती में गंगा, तो अक्सर लोगों का आपने सुना होगा इस तरीके से बोलते हुए। तो ये पंक्तियाँ भी हैं किसकी हैं? ये रैदास जी की ही पंक्तियाँ हैं और वहाँ से ही इसको बोलने की परंपरा एक तरीके से शुरू हुई है कि मन अगर चंगा हो तो कठौती में ही गंगा होती है। तो ये रैदास की महत्वपूर्ण पंक्तियाँ थी। आगे देख लेते हैं हम जो दादू दयाल हुए हैं उनकी कुछ महत्वपूर्ण पंक्तियाँ देखिए। यह मसीत यह देहरा सतगुरु दिया दिखाई, भीतर सेवा बंदगी बाहिर काहे जाई। तो ये भी किसकी हैं? दादू दयाल की महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं। और ये जो कॉलेज का कमीशन था हिमाचल प्रदेश का, उसमें ये पंक्तियाँ पूछ ली गई थी, दादू दयाल से संबंधित हैं। ठीक है, अपना मस्तक काटी के वीर हुआ कबीर, तो ये भी इसने कहा था, ये दादू दयाल ने कहा है। ठीक है, उसके बाद देखिए मलूक दास, इनकी भी बहुत महत्वपूर्ण जो पंक्तियां हैं। नाम हमारा खाक है, हम खाकी बंदे, खाक ही से पैदा किए अति गाफिल गंदे, है ना। मलूक दास जी ये कहते हैं कि हम बहुत तुच्छ हैं एक तरीके से, वही है ना, खाक से पैदा किए मतलब राख से ही हैं हम, अब वैसे ही हैं, बिल्कुल कुछ भी नहीं है ईश्वर के सामने। ठीक है, अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कह के सबके दाता राम। तो दूसरी वाली पंक्ति देखो, इसमें याद करने लायक थी और उसी में इसका नाम है इनका, ठीक है, मलूक दास जी का। तो इसलिए क्या है कि हमें दोनों पंक्तियों को याद करना है ताकि बहुत सारे जो संत कवि थे वो अपने नाम का जिक्र जरूर करते हैं अपनी पंक्तियों में। ठीक है, तो इसलिए पूछी हमने पूछी ये जाती है कि जो पहली वाली पंक्ति जिसमें नाम ना हो, तो याद करने के लिए दोनों पंक्तियों को याद करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो ये थी मलूकदास की पंक्तियाँ। और अब हम देख लेते हैं संत काव्य की जो विशेषताएं हैं। तो देखिए संत काव्य धारा की कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाता है कि आपके सामने तीन चार पंक्तियाँ दे दी जाती हैं, उनमें से या तो ये पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी विशेषता जो संत काव्य धारा की थी, या पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सी विशेषता संत काव्य धारा की नहीं है। तो महत्वपूर्ण जो विशेषताएं हैं वो हमें थोड़ी सी याद होनी चाहिए, ताकि थोड़ा थोड़ा अगर हम पढ़ के जाएंगे तो क्या होगा कि इस तरीके के जो प्रश्न आते हैं, है ना, तो उसको हम अच्छे से कर पाएँ। आपने देखा होगा बहुत बार इस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, चार पंक्तियों में से एक पंक्ति या तो सही होगी, या दो सही होंगी, या दो गलत होंगी, है ना, तो उस तरीके से आते हैं। तो इस तरीके के प्रश्नों को भी अब पूछा जाने लगा है N T U G C NET के एग्जाम में। ठीक है, तो देखिए जो सबसे पहली इनकी विशेषता है वो है निर्गुण की उपासना। तो हालांकि ये संत काव्य की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है कि ये कहते हैं कि इनका जो राम था वो दशरथ पुत्र राम नहीं बल्कि घट घट का वासी राम है। ठीक है ना, तो इसलिए इसमें दादू दयाल देखिए कहते हैं अल्लाह राम छोटा ब्रह्म मोरा, हिंदू तुर्क भेद कुछ नहीं देखूं दर्शन तोरा। मतलब कि हिंदू मुसलमान कुछ भी नहीं है, है ना, सबका क्या है, एक ही है, निराकार ईश्वर। क्लियर है। गुरु की महत्ता, तो गुरु के बिना ये मानते थे कि जीवन जो है सफल नहीं है। हालांकि हमने पहले जो दादू दयाल की थी पंक्तियाँ वो भी पढ़ ली थी, है ना, गुरु सफ सुफल मेरा जन्म कीना, वो वाली पंक्तियाँ। लेकिन यहाँ पर कबीरदास की पंक्तियाँ देखिए, सतगुरु की महिमा अनंत अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उगाड़ी अनंत दिखावण हार। तो गुरु को ये विशेष महत्व देते थे जो संत कवि थे। ठीक है, ज्ञान का ये उपदेश देते थे। तो ज्ञान के उपदेश के अंतर्गत इनकी बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे जात पात का विरोध करते हैं ये, है ना, ठीक है, इन्होंने हिंसा का विरोध करते थे ये, ठीक है, कि दिन भर रोज़ा रखा है, रात न तगाए या तो कौन बंदगी कैसे खुशी मिले खुदाए, है ना, जैसे बकरी पाती खात है ताकि गाड़ी खाल। तो ये बहुत सारी चीज़ें इस तरीके की जो ज्ञान परक बातें कबीर से लेकर के जितने भी दादू दयाल तक और लास्ट तक के सुंदरदास तक के जितने भी संत कवि हुए, उन्होंने क्या किया है, ज्ञान को ही अपने जो काव्य है उसका आधार बनाया है। क्लियर है। फिर आता है आडंबरवाद का विरोध। तो देखिए आडंबरों का ये सख्त विरोध करते थे, खिलाफत करते थे। तो इसमें कबीर जी का नाम सबसे पहले बड़े सुनहरे अक्षरों में लिया जाता है कि उन्होंने आडंबरों का खुलकर विरोध किया है। ठीक है, इसलिए उनको क्या कहा जाता है कि वो जो कवि पह कवि बाद में और एक समाज सुधारक पहले कहे जाते हैं, है ना। तो वो कहते हैं कि पहान पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते ये चाकी भले पीस खाए संसार। तो कहने का अभिप्राय ये है उनका कि अगर पत्थर पूजने से, मतलब तिलक वगैरह लगाने से क्या हो जाए, ईश्वर को मिलने, ईश्वर मिलने लग जाए तो मैं पहाड़ों की पूजा कर दूं। तो मतलब इस तरीके के आडंबरों से ये क्या करते थे, उनका विरोध करते थे। मानवतावाद पर ये बल देते थे जो संत कवि थे। तो तभी तो इन्होंने कहा था कि जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को जो भजे सो हरि का होई। तो मतलब ईश्वर के प्रति प्रेम तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ क्या होना चाहिए कि हमें एक दूसरे के साथ भी आपस में आपसी प्रेम भाव होना बहुत ज़रूरी। तो आपने इनको कहते सुना भी होगा, देखिए जैसे संत रैदास जी हैं, उन्होंने खुद की जाति को खुलकर कहा है कि वो चमार हैं, ठीक है। हालांकि हमने जब पहले हम पढ़ रहे थे इनके बारे में तो तब भी हमने क्या पढ़ा था कि जो भी संत कवि हुए हैं वो क्या कहते हैं कि ईश्वर एक है और सब सब उनकी क्या है, संतानें हैं। तो इसलिए ये मानवतावाद पर ज़्यादा बल देते हैं। अगली इनकी जो महत्वपूर्ण विशेषता है देखिए वो है रहस्यानुभूति। तो रहस्यानुभूति से देखिए क्या मतलब है कि जब साधक भावना के क्षणों में परमात्मा के प्रति क्या कर देता है कि प्रेम संबंध स्थापित करते हुए परमात्मा को अपने प्रियतम और स्वयं को प्रेमिका या पत्नी के रूप में अनुभव करता है, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, रहस्यानुभूति की स्थिति कहते हैं, ठीक है। तो संत कवि हुए हैं, इन्होंने भी ईश्वर को अपनी प्रियतमा के रूप में एक तरीके से उसको क्या किया है, बताने की कोशिश की है, ठीक है, प्रियतमा के रूप में उनको वर्णित किया है। तो देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं वो कबीरदास जी की हैं कि आंखड़ियाँ झाई परी पंथ निहार निहार, जिहड़ियाँ छाले पड़े नाम पुकार पुकार। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि एक तरीके से जो विरहिणी आत्मा है वो क्या कर रही है कि उसकी आंखों की आंखें क्या है, थक चुकी हैं, ठीक है, झाइयाँ पड़ गई हैं, पंथ निहार निहार अपने प्रेमी के एक तरीके से रास्ता को रास्ते को देखते देखते, है ना। लेकिन क्या है यहाँ पर इसका भावार्थ हमें ये समझना है कि जो जीवात्मा है वो परमात्मा से मिलने के लिए, परमात्मा के दर्शन पाने के लिए वो क्या है, आतुर है, ठीक है ना। उसके दर्शन के उसको राह देखते देखते क्या है, उसकी आंखें क्या होगी, आंखों में झाइयाँ पड़ गई हैं, ठीक है, जिहड़ियाँ छाले पड़े कि जीभ में उसका नाम पुकारते पुकारते उसके छाले पड़ गए हैं, है ना। तो ये है रहस्यानुभूति का उदाहरण। आगे है नारी विषयक चिंतन। तो नारी विषयक चिंतन देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि जो कबीर और अन्य संत कवि थे वो दो रूपों में नारी की उन्होंने वर्णन किया है। सबसे पहले आता है कि कामिनी रूप, उसको तो उन्होंने त्याज्य माना है। कामिनी रूप का मतलब है कि ऐसी स्त्री जो चरित्रहीन स्त्री को उन्होंने क्या माना है कि वो त्याज्य है, उसको त्याग देना ही उचित होता है। लेकिन जो सती रूप है उसका, उसको वो ग्राह्य मानते हैं, ठीक है। तो ये कौन मानते हैं, ये सभी संत कवि ये मानते हैं कि उन्होंने नारी के दो रूपों का चित्रण किया है, ठीक है। पहला रूप तो कामिनी रूप है जिसको वो त्याज्य मानते हैं, दूसरा रूप उसका सती रूप है जिसे ग्राह्य मानते हैं, ठीक है। इसके संबंध में कबीरदास जी ये कहते हैं कि जो पतिव्रता नारी होती है वो अगर कुरूप भी है तो वो अच्छी लगती है और वह नंगी रहने पर भी लज्जा युक्त रहती है। ये किसने कहा था? ये कहा था कबीर जी ने, है ना। तो जो वासना और मायामयी नारी है उसकी जितनी कठोरता के साथ भर्त्सना की है उतनी ही उन्होंने क्या किया है कि जो उदार स्त्री है उसकी पतिव्रता और सती नारी की उन्होंने प्रशंसा की है, ठीक है। तो आगे की इनकी जो शिल्पगत विशेषताएं देखिए, इन्होंने मुक्तक काव्य के रूप में इन्होंने लिखा है, ठीक है। मिश्रित भाषा है और प्रतीकों का उन्होंने भरपूर प्रयोग किया है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं संत काव्यधारा की, तो जिनके बारे में हमने आज जाना। यहाँ से एक दो प्रश्न पूछने के आसार हो सकते हैं कि एक दो प्रश्न पूछ लिए जाएं इस वाले भाग से, क्योंकि यहाँ से जो प्रश्न बनते हैं वो मैंने आपको बता दिया। या तो रचनाएं पूछ ली जाएंगी जो संत कवि हैं उनकी, कबीर से आपको या तो कबीर के बारे में विद्वानों के क्या मत हैं, आलोचकों के क्या मत हैं, वो पूछ लिया जाएगा, या फिर कबीर के कोई आपको एक दोहा दे दिया जाएगा, उसमें आपको कुछ चीज़ देखने को मिलेगी, या उसका भावार्थ पूछ लिया होगा, या फिर उसमें अलंकार वगैरह वगैरह, है ना, इस तरीके से उसको पूछ लिया जा सकता है, ठीक है। और इसके अलावा जो इनकी पंक्तियां हैं खासकर संत कवियों की, उनके बारे में भी कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन सी पंक्ति किस संत कवि की है। तो ये इस तरीके से इस वाले जो भाग है, जो निर्गुण काव्यधारा का संत काव्यधारा है, उसका जो उससे जो प्रश्न बनते हैं उनको इस तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अगली वीडियो में हम देखेंगे प्रेमाश्रयी शाखा है जो सूफी काव्यधारा है, उसके बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।